नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल स्माइल फैमिलीस में। तो समझ लो आप अपनी जिन्दगी को बरबाद कर रहे हो। और आप भी यह गलती अपने घर में कर रहे होंगे। कभी आपके घर में नेगेटिव उर्जा का आना शुरू हो गया होगा। और जब हम इस तरह के काम करते हैं, घर में तो घर की दशा और दिशा दोनों ही बिगड़ जाती है। दोस्तों, भूल कर भी इन साथ चीजों को किसी को भी ना दे, नहीं तो आपको सरक पराने में कुछ वक्त लगेगा। भगवान श्री कृष्ण के अनुसार मनुष्य को अपने घर की चीजें भूल से भी दूसरों को कभी उधार में, अथवा भेंट में नहीं देनी चाहिए। इन चीजों के साथ ही घर से लक्ष्मी भी चली जाती है। हमें बचपन से ही सिखाया जाता है कि दूसरों की मदद करने से, दूसरों को दान देने से मनुष्य को पुन्य मिलता है। भगवान श्री कृष्ण के अनुसार जो मनुष्य अच्छे कर्म करते हैं, उन्हें उसका अच्छा फल ही मिलता है। परंतु कुछ चीजें ऐसी होती हैं, जो आपको भूल से भी दूसरों को नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ये चीजें अगर आप दूसरों को देते हैं, तो इन चीजों के साथ आपके घर की सुख समरिध्ध भी चली जाती है। जास्त्र के अनुसार नहीं चलता है, तो उसके घर में बरबादी के लक्षन दिखने लग जाते हैं। आपको बरबाद नहीं होना है, आपके घर को बचाना है, आपके घर में रहने वाले हर सदस्य ठीक रहे। रसोई घर में ये गलती मत करना कभी और। इश्वर कहते हैं कि जो भी व्यक्ति अच्छे तरीके से पूजा पाठ करता है, उसे मैं स्वीकार करता हूँ। उसकी हर मनो कामना को मैं पूरा करता हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी ही वीडियो को लाइक कर और नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दो। सचे दिल से जय महालक्ष्मी दोस्तों विष्णु पुराण में इन चीजों का उलेख किया गया है। इन चीजों का संबंध महालक्ष्मी से माना जाता है और हम सभी जानते हैं कि महालक्ष्मी का हमारे जीवन में कितना अधिक महत्व है। जिसे घर पर महालक्ष्मी की कृ बैभव भी नश्ट हो जाता है। इसलिए आप यह ध्यान में रखें कि अपने घर में मौजूद ऐसी चीज है जिनका संबंध मा लक्ष्मी से है। दूसरों को कभी उधार ना दें। जो भी व्यक्ति आज इन साथ चीजों को अच्छी तरीके से जान लेगा तो वह व्यक्त किसी को भी नहीं देगा और उसके घर में सुख शान्ती रहेगी। आज दोस्तों कुछ भी हो जाए। आप इन साथ चीजों के बारे में जान कर ही जाना है। व्यक्ति चाहता है कि उसके जीवन में सुख शान्ती बनी रहे और घर पर धन का अभाव न रहे। लेकिन केवल मेहनत करने से व्यक्ति की यह चाहत पूरी नहीं होती है। कई बार ऐसा होता है आमदनी अच्छी होने और खूब मेहनत करने पर भी घर पर धन का अभाव बना रहता है। इसका कारण है जाने अंजाने में हुई गलतियां शास्त्रों में ऐसी कई नीतियों के बारे में बत कश्मी की कृपा से कभी पैसों की कमी नहीं रहती है। गरुर पुरान जो कि हिंदु धर्म का महत्वपूर्ण ग्रंत माना जाता है। इसमें ऐसी कई बातों का उलेक मिलता है जो की गरीबी और दरिद्रता का कारण बनती है। अगर आप इन कामों को करते हैं तो आज ही इ ध्यान नहीं है। इस पर एक कहावत भी प्रचलित है कि बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद अर्थ ये है। कोई भी व्यक्ति वास्तुशास्त्र के बारे में नहीं जानता है तो फिर इन उपायों में या वीडियो देखने वह विश्वास ही नहीं करता है। आपके पास सभी जीतने भी काम हैं उनको साइड में रख दीजिए। ध्यान पूर्वक जो आपको बताया जा रहा है उसे देखिए और सुनिए। ये सबसे पहली चीज है पतनी के गहने दोस्त। स्त्रियों के आभूशनों को मा लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। सुन्दर आभू ही उन्हें पहनते हैं। घर की स्त्रियों को घर की लक्ष्मी माना जाता है। उनके गले में आभूशनों का होना सुख सम्रिध्धि को दर्शाता है। इसलिए अपने पतनी के गहने कभी किसी को उधार में या दान में या दूसरों को इस्तिमाल के लिए कभी देने नहीं चाहिए। खासकर सुहागिन महिलाएं अपना मंगल सूत्र, पायल और बिछिया कभी किसी अन्य महिला को इस्तेमाल के लिए ना दें। इससे घर की बरकत और भाग्य भी उन गहनों के साथ चला जाता है और माता लक्षमी अत्यंत रुष्ट हो जाती है। इसलिए अपने घर में सुख समरिध्ध बनाए रखने के लिए इन गहनों को दूसरों को इस्तेमाल करने के लिए ना दे। दोस्तों, कई महिलाएं तो ऐसी भी होती है, जो कि अपने गहने पसंद नहीं आती है, और दूसरी महिला के गहने की शैली और बनावट पसंद आती है, जिसके कारण महिलाएं अपने गहने पहनने के लिए एक दूसरे से बदलाव कर लेते हैं। परंतु दोस्तों, ऐसा करना मतलब है कि आप अपने सिमा लक्ष्मी जी को रूट कर रहे हो और घर से बाहर भेजने की तैयारी कर रहे हो, क्योंकि आभूशन या गहने महा लक्ष्मी जी का प्रतीक होता है और आपके अपने गहने ही आपको पहनने चाहिए, किसी को भी दूस लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है, ऐसा माना जाता है कि जाद्धु में मा लक्ष्मी का निवास होता है, इसलिए अपने घर की जाद्धु कभी किसी को उधार में या उप्योग के लिए ना दे, अगर जाद्धु खराब हुई है, तो उसे किसी प्रवाहित जल में बहा लेकिन उसे किसी को उधार में ना दे या कचरे में न फेंके क्योंकि अगर आपके घर की जाट्धू कोई दूसरा उपयोग करता है तो इसका असर आपके घर की सुख शांती पर पड़ता है। लेकिन आपको इस बात का ध्यान भी रखना चाहिए कि जाट्धू पर कभी पैर नहीं लगाने चाहिए। जाट्धू को पैर लगाते हैं तो यह माता लक्ष्मी का अपमान करने के समान होता है। जाट्धू को पैर लगाने से घर में वास्तुदोश हो सकता है और आपको आर्थिक हानी भी हो सकती है। अगर आप घर में जाट्धू रखती है तो इसे रखने के सही वास्तु नियमों के बारे में जरूर जान लेना चाहिए। जिससे आपकी आर्थिक स्थिती अच्छी बनी रहे और घर में खुशहाली आई। कभी भी आपको घर के किसी भी व्यक्ती के घर से बाहर निकलते ही आपको जाट्धू का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए। इससे बाहर जाने वाले व्यक्ती को अपने कारियों में सफलता नहीं मिलती हैं दोस्तों। यही नहीं। यदि आपके घर में नई बहू का आगमन हो या बेटियां घर से ससुराल जा रही हूं तब भी आपकी तुरंत जाधू नहीं लगानी चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से आपके घर की लक्षमी रूट सकती है और आपको धनहानी हो सकती है। तीसरी चीज सूरज डूबने के पश्चात दूद, दही, चावल, नारियल, आटा ऐसी सफेद चीजों का दान करना या दूसरों को उधार में देना अशुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि सफेद चीजों से बुरी नजर जल्दी लग जाती है, इसलिए सूरज अस्त होने के पश्चात अपने घर की वस्तुएं दूसरों को नहीं देनी चाहिए। मा लक्ष्मी हमारे घर में सदा विराज मान रहे हैं। ऐसा हमें सदा ही प्रयास करना चाहिए जिससे घर पर माहलक्ष्मी की कृपा होती है। खास कर त्योहार, एका दशी के दिन अपनी तिजोरी में रखा हुआ धन, दूसरों को कभी ना दे दोस्तों, पांचवी अबात महालक्ष्मी वैभव प्रधान करने वाली सौभाग्य देने वाली ममता की मूरत है, साथ ही वह अनपूर्णा भी है। इसलिए हम अनग्रहन करने से पहले मा अनपूर्णा को धन्यवाद अवश्य करते हैं। रसोई घर की शुधता और संपन्नता उतनी ही आवश्यक है जितनी धन की कि पांचवी वस्तु है रसोई घर का चकला, बेलन और तवा। जी हाँ, आपने रसोई घर का चकला, बेलन और तवा दूसरों को कभी इस्तिमाल के लिए या उधार में नहीं देना चाहिए। ये चीजे दूसरों को देने से आपका भाग्य भी उन्हीं के साथ चला जाता है। माना जाता है कि नुकीली वस्तुओं का दान करने से परिवार की सुख शान्ती भंग होती है। इसके अलावा घर के सदस्यों के बीच तनाव बरहने के साथ और रिष्टे खराब होने की भी आशंका रहती है। कई बार लोग अन्य चीजों के साथ स्टील के बरतन भी दान में देते हैं। लेकिन जोतिश शास्त्र के अनुसार स्टील के बरतनों का दान करना हमारे घर के लिए अशुब हो सकता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार स्टील के बरतन दान करने से परिवार की सुख शान्ती भंग होती है और जगरे आते हैं। इसकी वजह से घर में आर्थिक तंगी बनी रहती है, इसलिए स्टील के बरतन दान करने से बचना चाहिए। अगर आप भी स्टील का बरतन दान करते हैं, तो आगे से ना करें, कभी भी प्लास्टिक से बनी चीजों का दान नहीं करना चाहिए। दोस्तों, सातवीं चीज है, फटे हुए गरंथ और किताबें माना जाता है कि कभी भी फटे हुए गरंथ और किताबों का दान नहीं करना चाहिए।